तमाम दोस्तों को नमस्कार आदाप सलाम राम राम क्या आल है दोस्तों उमीद है ठिक्ठा को जोट वड़ा दवा खाना में एक बार फिर से आपका स्वागत है मेरा वीडियो आप लोगों को पसंद आए तो लाइक और शेर इसको जरूर करा करें आप लोग चैनल को सस्क्राइब बहुत कम करते हैं हालांकि बहुत ज़्यादा अच्छा रिस्पोंस मिलता है ऐसी बात नहीं है मगर साथ के साथ आप इसको सस्क्राइब जरूर किया करें बालों के उपर गंजापन के उपर पहले भी मैंने दो वीडियो डाली थी और करीब करीब मैंने ज्यादा नहीं तो 300 लोगों को दवाई भेजी है ठीक है कीमत 5250 रुपे सब को ही पता है खैराज मैंने लिक भी दिया है जो लोग कीमत पूचते हैं ठीक है और एक जो लोग गारंटी सबद का इस्तेमाल करते हैं ठीक है वो लोग मैं पहले भी ओडियो में बोल चुका हूं वीडियो में बोल चुका हूं कि वो लोग मुझे फोन ही ना करें क्योंकि वो अपना भी टाइम जाया करते हैं और मेरा भी टाइम वेस्ट करते हैं तो इससे अच्छा है जब मैंने पहले ही लिख दिया कि बिल्कुल 100% इलाज है या तो आप लोग घर पे बना लें या फिर मंगवा लें और मैं तो कहता हूँ कि आप लोग घर पे बनाएं बहुत अच्छा रहेगा ठीक है लोड़ी सी मेनत जरूर है बिना मेनत के कोई चीज होती नहीं है मार्केट में मैनत करोगे तो अवशे ही सफल होंगे करना क्या है जिन लोगों को मैंने पहले तेल बेजा था पेश्ट बेजा था ठीक है उन में से काफी लोगों का वीडियो मेरे पास आया है मैं डालने की कोशिस करूँगा यूटूब पर भी उस वीडियो क जिनको बहुत अच्छा रिस्पोंस मिला है करीब 85-90% रिजल्ट है 10% बाज लोग ऐसे हैं जिनका पेट साफ नहीं होता है या फिर नजले की प्रॉब्लम है तो ये भी मैं पहले ही बोल चुका था कि जिनको नजला है या पेट की दिक्कत है तो वो पेट भी अपना साफ और नजला बिल्कुल ठीक कर लें काफी लोगों को मैंने नजले की साथ के साथ ही दवाई दी थी खैर कोई बात नहीं नुष्टा आप नोट करें ज्यादा कोई लंबा चोड़ा नहीं है बहुत ही आसान तरीका है ठीक है आपको सबसे पहले लेना है 100 ग्राम सुर्मा श्यहा शुर्मा जिसको काला सुर्मा बोलते है ठीक है यह ठीक है यह काला सुर्मा है ठीक है इसके छोटे-छोटे टुकड़े कर लेना है ठीक है यह सुर्मा श्यहा लेकर आपको इसको इतनी अच्छी तरह बारिक पीष्णा है इतना बारिक पीष्णा है कि कम से क ज्यादा नहीं तो इसकी 7 से 8 गंटे तक खरल करना है खरल मैंने पहले भी बताया था कि खरल इसको बोलते हैं ये खरल है ठीक है इसकी अंदर इसकी गुटाई करनी है ठीक है जी गुटाई करने के बाद में आपको अंकोल का तेल लेना है अंकोल का तेल आपको पाताल जंतर से निकला हुआ हो तो बहुत बढ़िया है क्योंकि मैं पाताल जंतर से निकाल कर ही यूज़ करता हूँ यह अंकोल का तेल है ठीक है यह अंकोल का तेल इसके अंदर डाल के और इसका पेश्ट बना लें अच्छी तरीके से ठीक है जब इसका अच्छी तरीके से पेश्ट बन जाए तो हल्की सी पपड़ी इसको रात को आप पपड़ी के हिसाब से लगाएं लगा कर उपर कोई भी जालीदार चीज ओड़ दर सो जाएं सुबह इसको साफ करें फाइदे मैं बताता हूँ अगर सीर के अंदर खोरा है फूंसियां होती है या जखम कोई भी है सबसे पहले उसको साफ करेगा ठीक है उसके बाद जो भी रोन चिद्र बंद हुए हैं उनको वापिस ये खोलेगा इसके साफ में एक तेल आएगा जो ब्रंगराज आउला और ये आपका बरगद और अंकोल इस तरीके का एक है तेल बनाया हुआ है वो तेल दो महीने का साथ में इस्तेमाल करना है और ये जब आप लेप इस्तेमाल करेंगे तो देखेंगे 20 से 25 दिन में आपके बाल बिल्कुल पूरी तरीके से निकल जाएंगे एक तम 100 परसेंट बाल निकल जाएंगे ठीक है जिनके भी बाल जा चुके हैं या साइडों में से चले गए हैं या पूरे गंजा हो गया है बस हलकी हलकी रुवा होना जरूर है ठीक है जो रुवे निकलते हैं बालों में हलकी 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 बाल चोटे चोटे से दिखने चाहिए ठीक है एक होता है कि कई लोगों के एकदम टकली बिल्कुल चिकनी हो जाती है जिन लोगों के एकदम चिकनी हो गई है उनको टाइम लगता है बाद बाल उनके भी निकल जाते मगर उनको 20-25 दिन में कोई result नहीं मिलेगा थिक है उनको करीब डेड़ से दो महीना लग जाएगा अब मरीज मुझे पहले वाटसअप पर फोटो बेज़ते हैं उसके बाद में मैं उनको बताता हूँ कि इतने दिन में आपके बाल निकल जाएंगे कुछ लोग हैं बोलते हैं कि एड्रस क्या है तो जोटवाड़ा दवा खाना जैपुर में एक जगह है जिसका नाम है जोटवाड़ा और वहीं पे आप आकर मुझे फोन करें या वाटसअप पर मेसेज करें और ज्यादा अच्छा रहेगा कि आप लोग मुझे वाटसअप पर मेसेज करें मेरे को जैसे ही समय होगा मैं आप लोगों को reply करूँगा बहुत से call आते हैं पिक नहीं कर पाते हैं तो आप लोग मुझे whatsapp पे ही message करें उमीद है वीडियो पसंद आया है तो like और share जरूर करें और अपने दोस्तों को आगे बेजें हंड्रेड परसेंट जो तरीका कार मैंने बताया है उससे बाल बिल्कुल आते हैं गंजापन बिल्कुल समाप्त हो जाता है आप ट्राई करें आजमाएं और दूसरों को भी दें ताकि उनको भी फायदा हो राम राम हरियों नमोना रायन